Hi friends, welcome to Asardar Ayurveda. दोस्तों, यूरिक एसिड के बारे में आप जानते होंगे, कई लोगों के शरीर में बहुत बढ़ता है और कुछ ना कुछ ट्राई करते रहते हैं भाई कि क्या खाएं क्या पिएं यूरिक एसिड कम हो। तो समझेंगे इस वीडियो में कि भाई यूरिक एसिड होने पर आपके शरीर में क्या होता है और यूरिक एसिड को कैसे कम किया जा सकता है। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा क्योंकि आप देख रहे हैं Asardar Ayurveda, the channel of Gyaneer. ठीक है, तो ज्ञानियर पे आप सपोर्ट करते हैं तो सपोर्ट करें Asardar Ayurveda को भी। देखिए दोस्तों, यूरिक एसिड आपके शरीर में बनता है। कुछ जब आप पदार्थ लेते हैं, जैसे खाने पीने की चीजें होती है दोस्तों, उनमें एक केमिकल होता है जिसे बोलते हैं प्यूरिन्स। तो प्यूरिन तो किसी भी चीज में हो सकता है, आपको पता चलता नहीं, और ये प्यूरिन आपके शरीर में जाता है और फिर यूरिक एसिड में कन्वर्ट होता है, और ये यूरिक एसिड आपके शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। सबसे पहले आप किडनी को नुकसान पहुंचाता है, इसके क्रिस्टल्स होते हैं, और फिर यही यूरिक एसिड आपके जॉइंट्स पर जाकर जमा हो जाता है। जॉइंट्स में दर्द होता है बहुत तेज। पता कैसे चलेगा? देखिए, आपकी हाथों की उंगलियां, पैरों की उंगली में बहुत तेज दर्द होगा, हमेशा ही दर्द होगा। शुरू में लगेगा कि ये आर्थराइटिस है, लेकिन वो आर्थराइटिस नहीं होता, गठिया रोग नहीं होता, लेकिन लगता है ऐसा है गठिया रोग है, क्योंकि घुटने भी दुखते हैं उसमें। लेकिन ये होता है क्या दोस्तों, गाउट। गाउट की समस्या होती है दोस्तों ये, और ये यूरिक एसिड बढ़ने के द्वारा होती है, ठीक है ना। और इसको आप नेचुरली भी ठीक कर सकते हैं सिर्फ अपनी डाइट में परिवर्तन लाकर। तो इतना तो आप समझ गए कि भाई यूरिक एसिड आपके खाने पीने की चीजों में जो प्यूरिन है उससे बनता है आपके शरीर में। तो ये धीरे धीरे करके एक समय बाद आपके शरीर में इतना हो जाता है फिर आपको बहुत दिक्कत आती है। इवन किडनी की समस्याएं होती हैं और जॉइंट्स पेन तो होते ही है। अब अगर बात किया दोस्तों कि भाई किन चीजों को नहीं लेना चाहिए और किन चीजों को लेना चाहिए, तो अगर आपको ऐसे हाथ पर में जॉइंट पेन हो रहा है, यूरिक एसिड डिटेक्ट हो चुका है, जांच वगैरह करा लिया आपने, तो फिर आपको बहुत सी चीजें दोस्तों जिनको आज से ही बंद कर देनी चाहिए, जैसे कि रेड मीट, ठीक है, मांस जो होता है दोस्तों, जैसे कि बकरे का मांस जो लाल होता है, जो भी स्तनधारी का मांस होता है उसे आप बंद कर दीजिए आज से, क्योंकि बहुत ज्यादा मात्रा में प्यूरिन्स उसमें होते हैं। दूसरा यहाँ पे दोस्तों शराब है। शराब तो वैसे भी नहीं पीना चाहिए, लेकिन अगर आपका गॉट की समस्या बनी हुई है, यूरिक एसिड बढ़ता रहता है, तो शराब का सेवन भी ना करें। और तो और दोस्तों सी फूड जितने भी होते हैं, जैसे कि केकड़ा, लॉबस्टर या मछलियां वगैरह जो भी, इनको भी नहीं खाना चाहिए बहुत ज्यादा मात्रा में, ये आपके शरीर में यूरिक एसिड को बढ़ा सकते हैं। तो ये तीन चीजें तो ऐसी हैं कि जिनसे बहुत ज्यादा बढ़ता है, इनको तो आज ही बंद कर दो। रेड मीट, सी फूड और आपका शराब, इनको बंद कर दो। ले क्या सकते हैं, हरी पत्तेदार सब्जियां ले सकते हैं। अगर आपको नॉनवेज खाना ही है तो कुछ कम क्वांटिटी में चिकन ले सकते हैं, ठीक है, चिकन ले सकते हैं कम मात्रा में, ठीक है, एग्स ले सकते हैं, हरे पत्तेदार सब्जियां ले सकते हैं, जितने भी डेयरी प्रोडक्ट होते हैं उनको भी आप ले सकते हैं, ठीक। तो दूध, दही, इन सब का भी सेवन करें तो इनसे हेल्प मिलती है कि आपके शरीर में से यूरिक एसिड को कम करेंगे। और हालांकि जो नुस्खा है दोस्तों, रेमेडी है, वो मैंने बता रखी है ऑलरेडी कि भाई आप किस तरह से यूरिक एसिड को कम कर सकते हैं, तो आप वो देख लीजिएगा। और आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। वीडियो आपको अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज लाइक कीजिएगा। जो चीज़ें बताएंगे उनको आज से खाना बंद करें और जो चीज़ बताई हैं उनको आप शुरू कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।